नमस्कार और विल्कम योल वर्ल अफेर्ज में प्रशान दवन आउ रिसेंटली आप सब लोगों ने ये निव सुनी होगी कि जो भारत के हाई कमिश्टर है टू यूके ये जा रहे थे ग्लासगाओ के एक गुर्दवारे में रास्ते में इनको गलत तरीके से रोका गया इनक इनको रोका गया एक गुर्दवारा एंटर करने से ये बहुत ही जड़ा गलत है और मैं आपको इन डीटेल बताऊंगा के यहां पर हुआ क्या है वैसे मैं एक बाद क्लियर कर दू इस सब इंसरेंट से रिलेटेड एक वीडियो भी सामने आई है जहां पर जिन लोगों ने अब यूस किया इंडियन हाई कमिशनर को वो लोग रिकॉर्डिंग कर रहे हैं दिखा रहे हैं कि हम इंडियन हाई कमिशनर को गुर्दवारे में नहीं जाने देंगे वगरा वो वीडियो मैं आपको नहीं दिखाने वाला क्योंकि इस से जो गलत elements है उनकी glorification होती है और इं UK का जो FTA है उस पर बातचीत जोरो शोरो से आगे चल रही है तो इस वीडियो में हम discuss करेंगे कि हुआ क्या है UK के जो end list है वो इस बारे में क्या कह रहे हैं कि हुआ क्या है यहाँ पर और क्या steps हमको लेने चाहिए ताकि in future ऐसा ना हो तो काफी कुछ यहाँ पर आपको जान इंडिया से बहुत जारा बढ़ने वाला है यह हैं आपकी options 70%, 50%, 30% या 100% comment section में करी उत्तर सही answer में आपको दूँगा वीडियो के अंत में ओके तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख पाओगे यह हैं भारत के high commissioner मतलब के सबसे बड़े diplomat इंडिया के to the United Kingdom यह विक्रम साब इंडियान हाई commissioner और जब मैं कहता हूँ इंडियान हाई commissioner to UK तो यह बेसिकली भारत को represent करते हैं चार देशों में UK आपको बताओगा चार कंट्रीस का ग्रूप है Scotland, Northern Ireland, Wales और England तो Scotland में दो बहुत ही important शेर है एक तो है ग्लास गाओ कई लोग सोचते हैं कि Scotland की जो राजधानी है वही ग्लास गाओ है क्योंकि ग्लास गाओ एक बहुत ही popular city है मगर Scotland की जो राजधानी है यह एडिनबर्ग है तो एडिनबर्ग की हम यहावे बात कर रहे हैं ग्लास गाओ की ग्लास गाओ में देखी एक बहुत ही भववे गुर्दवारा है और वहाँ पर जो गुर्दव साब मतलब it is a very common thing Indian government के ministers हमारे diplomats बहुत frequently गुर्दवारे जाते हैं इससे obviously communities के बीच में goodwill भी create होती है तो भारत के High Commissioner Glass गाओ के जो गुर्दवारे वहाँ पहुचे अचानक से क्या होता है कि कुछ radical लोग आते हैं Indian High Commissioner को abuse करना start कर देते हैं जी हाँ बिलकुल यहाँ पर Indian High Commission issue statement on Glasgow गुर्दवारा incident हमारे High Commissioner को अगया देखो यहाँ पर बात सिर्व इकरम साफ की नहीं है he is representing India यह बहुत बड़ी बात है कि भारत के High Commissioner के साथ यह सब हुआ यह गुर्दवारे जा रहे थे गुर्दवारे की जो committee है उन्होंने इनको welcome कर रखा था अचानक से कुछ radical लोग आते हैं वो कहते हैं कि Indian High Commissioner को हम गुर्दवारे में एंटर नहीं करने देंगे इनको threaten किया जाता है अभी उस किया जाता है और Indian High Commissioner ने डिसाइड यह किया कि यह जो radical लोग है यह publicity के लिए यहाँ पे आए है ठीक है होल नम जाने के लिए यहाँ पे आए तो Indian High Commissioner ने देख पाऊगे यह tweet है Colin Bloom की अब यहाँ पे आप कोगे अच्छा Colin Bloom यह कौन है देखे काफी बार UK Government जब report publish करती है on security तो इनकी जो आपके लोग जो इनके articles है जो यह comments करते हैं जो इनका review है उसको mention किया जाता है अब यहाँ पे आप देख पाऊगे Colin Bloom यह कह रहे है कि Britishers को य इनके देश में हो क्या रहा है so that we are clear the Sikh गुर्दवारा कमेटी in Glasgow गुर्दवारा put on a community reception to host the Indian High Commissioner जो Glasgow गुर्दवारा कमेटी है वो welcome कर रहे थे Indian High Commissioner को अचानक से क्या होता है एक group of out of the town जो लोग यहाँ पे आए थे जिन लोगों ने Indian High Commissioner को abuse किया, threaten किया इन में से कई लोग तो Glasgow के थे भी नहीं, एक group of out of town pro-Khalistani activists turn up, physically intimidate the local Sikh community and try to attack the High Commissioner to London in his car and they film themselves doing it and put it on their social media accounts, यह मैंने इसलिए आपको बोला कि जो उनकी footage थी, जो उन लोगों ने खुद record करी है, वो मैं दिखाना नहीं चाहता है, वो circuit करना गलत है, आगे यह कहते हैं कि जो इनका Bloom review है, इसमें यह British Sikh population की, यह amazing लोग है, they are amazing people, मगर एक छोटी सी aggressive minority है, इसी community में ही that are not representative of them, the UK government needs to do more to deal with these extremist fringe elements, और यह मैं आपका उदा दूँ, यह UK government की एक security assessment की report है, Bloom ने यह भी कहा था, के 2018 में न, Canadian government ने एक report publish करी थी, इस report का नाम था, 2018 Public Report on Terrorism Threat to Canada, इस report में पहले Canadian government ने खालिस्तानी elements का mention किया, बाद में pressure के वज़े से, political reason की वज़े से, इन्हों ने जो यह mention है, यह remove कर दिया, Bloom ने आपर यह कहा है, के जो गलतिया Canada ने करी थी, वो गलती UK को नहीं करनी चाहिए, यह कुछ एक handful लोग है, जो countries के बीच में relations खराब कर सकते हैं, communities को divide कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख पाऊगे, Bloom ने लिखा था, propagating hate and division, trying to brainwash youth to cause division and hate in India, is really sad, तो इसलिए आप समझ गए होगे, के यह issue इतना serious क्यों है, और government of India, यह issue UK के साथ race क्यों कर रही है, क्योंकि पहली बात तो it is very disgraceful, क्योंकि threaten or abuse ना सिर्फ Indian High Commissioner, जो Scotland के एक member of Parliament थे, जो इनके साथ आये थे, उनके साथ भी same बरताव किया गया, और देखो, एक बड़ा incident यहाँ पे avoid किया गया है, यह बात साफ साफ लिखी है, the High Commission said the attempt of the non-local extremist element to violently force open the door of Commissioner's car needs to be looked by the police and pointed out that only the quick reaction of one of the organizations who physically intervened prevented what could have been a bigger incident, bigger incident यह हो सकता था, कि अगर Indian High Commissioner को यह जो लोग थे, जो ग्लासगाओं के बाहर से आदे, जो threaten कर रहे थे, यह physically attack कर देते, यह बहुत बड़ी बात होती, एक High Commissioner को physically attack किया जाता है, अगर मानलो UK में, that would have been a huge issue, इंडिया हो सकता था, उस case में अपने High Commissioner को security reasons की होज़े से वापस भी ला लेता है, फ्रॉम UK, तो घुम फिर के देखिए, यहाँ बात आती है, कि Indian High Commissioner को proper security प्रवाइड करनी चाहिए, इससे पहले आपको याद होगा, जो भारत का High Commissioner है, लंडन में, उसके बाहर प्रोटेस् जाले बनाने की बात चल रही थी, और जो security थी, वो भी इनकी थोड़ी बहुत कम कर दी गई थी, तो again, यह बात UK को समझनी होगी, कि जिस type की security प्रवाइड करते हैं, American envoy को, बाकी envoy को, same type की security, इने Indian High Commissioner को भी प्रवाइड करनी पड़ेगी, even while he is traveling, क्योंकि in the end, इनकी security की जि बैडन किया गया, और यहां पर violence भी हो सकता था, तो देखना होगा कि UK कैसे react करता है, इस issue को लेकर, now finally वावस आते हैं, हमने question की तरफ, कि Russia अपना जो defense budget है, कितना percent increase करने वाला है, 2024 में, तो सही उत्तर यहां पर है, option A, 70%, massive 70% की high income देखेंगे, और it is very much possible, कि Russia का defense budget कई दश point पर पहुच जाए, और finally आपर मैं ये भी add कर दूँ कि आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank का पर चेस कर सकते हैं, Unacademy के quality courses, comment section में जाए, pinned comment में यहां पर आपको मिलेंगे link, for example, let's say आपको prepare करना है, UPSC के exam के लिए तो UPSC के link पर यहां पर करिए click, और यहां पर पर चेस कर पाएंगे Unacademy का UPSC course, but जो prices यहां पर लिखे हैं, don't ever pay these prices, simply यहां पर code डालिए PD10 and the prices will start falling and you will be able to save a lot of money, so use the code PD10 and save money, और इसी note के साथ यह है video कांथ, thank you for listening, may the gods watch over you. आए एंगे